Hello friend, welcome to our YouTube channel Mining Concept. आज मैं एक इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ। हमेशा देखा गया है कि इस टॉपिक से माइनिंग सरदार, ओवरमैन या DGMS की competency examination हो, सभी में हमेशा इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछा है। तो चलिए आज इससे समझते हैं कि कोल माइन डस्ट और रेगुलेशन नंबर 143। तो इसको रेगुलेशन नंबर 143 प्रिकॉशन अगेंस्ट डस्ट बहुत इंपॉर्टेंट रेगुलेशन है। हम चाहेंगे कि इस वीडियो को वॉच करने के बाद या साथ ही इस रेगुलेशन को ज़रूर रीड करें। तो इसका मेन पॉइंट को आज हम समझते हैं। इसी मेन पॉइंट से ही सबसे ज़्यादा क्वेश्चन रहता है और इसी में हमें कन्फ्यूज़न होता है। तो इसको समझने से पहले थोड़ा सा हम समझ लेते हैं कि डस्ट क्या है। Dust actually dust very small particle of the matter substance को हम डस्ट बोलते हैं, चाहे वो एयर में सस्पेंडेड हो या ग्रेविटी के चलते नीचे गिरा हो, उसको हम डस्ट बोलते हैं। अब डस्ट को हम तीन तरह से देख सकते हैं। First airborne dust, inhalable dust और रेस्पिरेबल डस्ट। अब तीनों को थोड़ा-थोड़ा समझ लेते हैं ब्रीफली। एयरबोर्न डस्ट मीन्स जो भी डस्ट एयर में या एटमॉस्फेयर में सस्पेंडेड है, फ्लाई कर रहा हो, उसको हम एयरबोर्न डस्ट बोलते हैं। इनहेलेबल डस्ट, जो भी एटमॉस्फेयर में एयर हो, डस्ट हो, उसको जब हम इनहेल कर लेता हूँ तो हम उसको इनहेलेबल डस्ट करते हैं। और जो रेस्पिरेबल डस्ट, वो डस्ट है जो इनहेल करता हूँ डस्ट, उसमें से कुछ ही परसेंट मेरे लंग्स के गैस एक्सचेंज रीजन तक पहुँच पाता है। जो लंग्स तक पहुँच पाता है उसी डस्ट को हम रेस्पिरेबल डस्ट बोलते हैं। तो कहने का मतलब है कि टोटल जो इनहेलेबल डस्ट है, टोटल रेस्पिरेबल डस्ट नहीं है, उसका कुछ ही परसेंट जो लेस देन 5 माइक्रोन का होता है वही डस्ट मेरा लंग्स के गैस एक्सचेंज रीजन या लंग्स तक पहुंच पाता है, उसी डस्ट को हम रेस्पिरेबल डस्ट बोलते हैं। तो रेस्पिरेबल डस्ट जो है रीच टू लंग्स, और वैसा डस्ट पहुंचेगा जिसका साइज जो होगा लेस देन 5 माइक्रोन का होगा। तो थोड़ा सा हम माइक्रोन को भी समझ लेते हैं। एक्चुअली 1 मिलीमीटर साइज का अगर कोई डस्ट पार्टिकल है, अगर वो टूटे, उसको अगर हम 1000 भाग से बांटेंगे तो एक भाग जो होगा उसको हम 1 माइक्रोन कहेंगे। जैसे ह्यूमन हेयर जो है, ह्यूमन हेयर का डाया जो है लगभग 50 टू 70 माइक्रोन का होता है।
हमारे नेकेड आई जो है अबव थर्टी माइक्रोन साइज का ही देख पाता है, उसे स्मॉल होगा तो नहीं देख सकता है। अब माइक्रोन बोलिए या माइक्रोन मीटर बोलिए, दोनों सेम चीज़ है, इसमें कंफ्यूज नहीं करना है। ये तो हो गया आपका डस्ट। अब समझते हैं उसका, उससे रिलेटेड रेगुलेशन। इस रेगुलेशन में कहता है अगर fully working in the coal seam war free silica percentage less than five percent तो Permissible LIMIT क्या होगा। तो इसको समझने से पहले थोड़ा सा हम समझते हैं फ्री सिलिका है क्या। कई बार हम समझ लेते हैं कि फ्री सिलिका जो है सिलिका ही है, जो सिलिका टूट के NVIRONMENT में है वो सिलिका है, फ्री सिलिका है। नहीं, ऐसा नहीं है। फ्री सिलिका और सिलिका में दोनों में डिफरेंस है। जब सिलिका, जब सिलिका टूटेगी तो दो तरह से डस्ट बनेगा, दो फॉर्म में डस्ट बनेगा, एक क्रिस्टल फॉर्म में और एक अमोर्फस फॉर्म में। तो इसको थोड़ा सा समझते हैं ब्रीफली। सिलिका, इसको केमिकली हम केमिकल नेम इसका जो है सिलिकॉन डाइऑक्साइड। ये दो फॉर्म में ये सिलिका अगर कोई रॉक है ऐसा या कोल सीम के NVIRONMENT के बीच में कोई ऐसा, उम, रॉक पार्टिकल या कोई मटेरियल आ गया जिससे, जिसमें सिलिका परसेंटेज बहुत ज़्यादा है, तो वो डस्ट बनेगा। तो दो फॉर्म में बनेगा, एक अमोर्फस फॉर्म, अमोर्फस फॉर्म और क्रिस्टल फॉर्म में बनेगा। तो अमोर्फस फॉर्म का कोई स्पेसिफिक डिफिनिट डिज़ाइन नहीं होगा, जैसे कैल्शियम कार्बोनेट, चूना, ये सबको ले लीजिए, इसमें कोई स्पेसिफिक डिज़ाइन नहीं है। लेकिन जो क्रिस्टल फॉर्म का है उसका एक डिफिनिट शेप होगा, एक स्पेसिफिक डिज़ाइन होगा। हम्म, जैसे सैंड लीजिए, शुगर ले लीजिए, ना सॉल्ट ले लीजिए, ये सब का अगर डस्ट बना हो तो उसका एक स्पेसिफिक डिज़ाइन है, एक डिफिनिट शेप है। तो वो डस्ट को अगर हम स्किन में रगड़ेंगे तो एक चुभन सा होने लगेगा, स्किन को काटने लगेगा। एक कुछ लंबे समय के बाद मेरा स्किन में एक तरह का स्क्रैच टाइप का आ जाएगा, जलन भी होने लगता है। लेकिन इसके ऑपोजिट लीजिए, अगर हम चूना का या का, का कैल्शियम कार्बोनेट का डस्ट को इसमें रखेंगे तो उतना इफेक्ट नहीं करता है, उसमें हमको जलन सा नहीं होता है। तो अब इससे आपको समझ में आता होगा कि जो क्रिस्टलिन फॉर्म का जो डस्ट होगा वो डस्ट अगर हमारे लंग्स तक जाएगा तो क्या करेगा, लंग्स को भी डैमेज करेगा, लंग्स में चुभन हो, लंग्स को काट देगा, लंग्स में चुभन होने लगेगा। एक लॉन्ग समय, लॉन्ग समय के बाद जो होगा क्या कि आपका लंग्स को पूरा डैमेज करेगा और आगे चल के हम न्यूमोकोसिस, सिलिकोसिस, ये सब डिजीज़ से हम बीमार, बीमार हो जाएंगे। तो <clears throat> इससे हमको समझ में आ गया कि क्रिस सिलिका जो है जब टूटता है, अगर डस्ट सिलिका टूट के डस्ट का फॉर्म में आया तो दो फॉर्म में आया, एक क्रिस्टलिन फॉर्म में और एक अमोर्फस फॉर्म में। जो क्रिस्टलिन फॉर्म में आता है उसी को हम बोलते हैं फ्री सिलिका। इसको कई बार हम क्रिस्टलिन सिलिका भी बोलते हैं, क्वार्ट्ज भी बोलते हैं। इसको आप क्रिस्टलिन सिलिका भी बोल सकते हैं, इसको क्वार्ट्ज भी बोलते हैं, क्वार्ट्ज भी बोलते हैं। तो क्रिस्टलिन सिलिका, क्वार्ट्ज और फ्री सिलिका सब एक ही चीज़ है, है ना। तो इससे कंफ्यूज नहीं करना है, सब एक सेम चीज़ है। तो हमको इससे समझ में आया कि अगर फ्री सिलिका का परसेंटेज जिस NVIRONMENT में ज़्यादा होगा हमको ज़्यादा नुकसान करेगा, है ना। तो जब हम फुल्ली कोल सीम में काम वर्क करेंगे तो फुल्ली कोल का NVIRONMENT होगा तो उसमें सिलिका का परसेंटेज टू टू फाइव परसेंट से ही होता है। यानी कि अगर फुल कोल का NVIRONMENT होगा तो उस NVIRONMENT में फ्री सिलिका का परसेंटेज लेस देन फाइव परसेंट ही होता है। और तो इसमें कहता है कि कोल सीम का NVIRONMENT या फ्री सिलिका percentage less than five percent, यानी कि दोनों बात, एक डायरेक्टली कह रहा है कि फिर सिलिका का, फ्री सिलिका का परसेंटेज लेस देन फाइव परसेंट और एक आपको इनडायरेक्टली उसमें कह रहा है कि लेस देन फाइव परसेंट, दोनों सेम, सेम बात कह रहा है। तो जब ऐसा NVIRONMENT होगा जहां less than five percent free silica percentage है तो Permissible Limit क्या होगा, उस कंडीशन में Permissible Limit, उस कंडीशन में Permissible Limit क्या होगा, two milligram per cubic metre eight hours time weighted average. Time weighted average को समझने से पहले इसको समझ लेते हैं।
तो जब हमारा INVIRONMENT ऐसा INVIRONMENT जिसमें फ्री सिलिका का परसेंटेज लेस देन फाइव परसेंट है, उसके लिए Permissible limit two milligram पर क्यूबिक मीटर होगा। ठीक है, इसमें अगर आप समझना चाहते हैं कि इसमें टू मिलीग्राम अगर रेस्पिरेबल डस्ट है मेरे लंग्स तक पहुंचा है तो उसमें सिलिका का परसेंटेज मैक्सिमम कितना होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं। तो आप जैसे इसमें फर्स्ट में कह रहे हैं कि लेस देन फाइव परसेंट, तो हम परसेंटेज निकाल लेते हैं two milligram into five by hundred. So हल करेंगे तो zero point zero one milligram है ना। तो अगर टू मिलीग्राम मेरा लंग्स तक पहुंचा है तो आपका फ्री सिलिका परसेंटेज यानी क्रिस्टलिन सिलिका जो होगा zero point zero one milligram से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, एनी how इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अब दूसरा कंडीशन को समझते हैं, कंडीशन नंबर टू को समझते हैं। तो कंडीशन नंबर टू क्या कहता है कि जब silica percentage more than five percent, more than five percent, जब silica percentage five, more than five percent होगा तो उस कंडीशन में Permissible limit क्या होगा। एक कांस्टेंट नंबर रखे हैं टेन, टेन को डिवाइड करेंगे फ्री सिलिका परसेंटेज से, फ्री सिलिका परसेंटेज से मिलीग्राम पर क्यूबिक मीटर और eight hour time weighted average. अब जब जहाँ more than five percent free silica होगा वहाँ पर ये अप्लाई होगा। एक कांस्टेंट नंबर टेन बाई टेन को टेन रखे हैं, उसको डिवाइड कर देना है, जितना INVIRONMENT में सिलिका परसेंटेज है उस सिलिका परसेंटेज से डिवाइड करने पर जो निकलेगा वो उस INVIRONMENT के लिए Permissible limit होगा। एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कोई अगर, उम, क्वार्जाइट, क्वार्जाइटिक स्टोन है तो क्वार्जाइटिक स्टोन में लगभग, उम, ninety two ninety five percent फिर इस, ए, ninety two nine, ए, ninety two ninety five percent silica होता है। तो अगर क्वार्जाइटिक स्टोन में ब्लास्टिंग होगा या उसको काटा जाएगा तो डस्ट का फॉर्मेशन होगा। तो क्वार्जाइटिक में अगर नाइन, अबव नाइन्टी परसेंट सिलिका है तो वो अगर डस्ट के फॉर्म में INVIRONMENT में आएगा तो उसमें फ्री सिलिका और अमोर्फस फॉर्म का डस्ट बनेगा ही बनेगा। तो फ्री सिलिका का परसेंटेज हो सकता है कि फाइव परसेंट से ज़्यादा और होगा ही होगा, फाइव परसेंट से ज़्यादा बनेगा ही बनेगा। तो अगर सैंड स्टोन का है, सैंड स्टोन से sixty to seventy percent silica होता है, तो वो डस्ट के फॉर्म में अगर बन के NVIRONMENT में आता हो तो उससे भी फाइव परसेंट से ज़्यादा फिर सिलिका बनेगा। तो अगर ऐसा NVIRONMENT जहाँ फ्री सिलिका का परसेंटेज मोर देन फाइव परसेंट है तो उस कंडीशन में Permissible Limit इस फार्मूला से निकालते हैं। कैसे हम निकालते हैं, चलिए हम देखते हैं। अगर मान लीजिए कि कोई NVIRONMENT है जहाँ पर एग्जाम्पल जहाँ पर free silica percentage free silica free silica percentage twenty percent free silica percentage twenty percent है, तब Permissible Limit क्या होगा, चलिए यहाँ देखते हैं। तो Permissible Limit उस कंडीशन में क्या हो जाएगा, टेन डिवाइड बाय free free silica percentage twenty, तो milligram per cubic metre. So calculation कर लीजिए तो हो जाएगा आपका zero point five milligram per cubic metre. तो उस NVIRONMENT के लिए आपका zero point five milligram per cubic metre ये आपका Permissible Limit हो जाएगा। ये तो हम समझ गए। अब थोड़ा सा समझते हैं इसको कि ये तो एट आवर टाइम वेटेड कर रहे हैं कि ये eight hour time weighted average है। मान लीजिए कोई ऐसा NVIRONMENT है जहाँ पर ब्लास्टिंग हो रहा हो, ट्रांसपोर्ट का कोल का हो रहा हो, यानी कि माइंस में मैन पावर जो है जगह जगह बटा हुआ है, तो अगर ब्लास्टिंग जहाँ हो रहा हो रहा हो वहाँ का अगर सैंपल लेंगे तो वहाँ का सैंपल में फ्री सिलिका का परसेंटेज ज़्यादा होगा। लेकिन ब्लास्टिंग से हट के अगर कहीं दूर दूर से अदर कोई एरिया से अगर हम डस्ट का सैंपल लेंगे तो वहाँ का सैंपल में फ्री सिलिका का परसेंटेज कम होगा। तो एक वेटेड एवरेज जब हम सैंपल लेते हैं तो एक वेटेड एवरेज निकाल के ही हम डस्ट का Permissible Limit निकालते हैं। तो एक वेटेड एवरेज का बात कर रहा है कि हम सैंपल जो लिए हैं तो उस एक वेटेड एवरेज एक तरह से exposure time of the employee बता रहा है एट आवर टाइम्स, ठीक है। तो आज बस इतना ही। इस टॉपिक से हमने कोशिश किया है कि डस्ट क्या है और इम्पोर्टेंट रेगुलेशन जो है उसका कुछ पार्ट बताया हूँ। और नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि इससे होने वाली कौन-कौन सी डिजीज़ है और ऑक्यूपेशनल डिजीज़ क्या है, नोटिफाइड डिजीज़ क्या है। चलिए नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे।
आज आपको अगर मेरा ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching.